चरण उनके पूजे जाते हैं जिन पे आचरण पूजन योग्य हो। अगर इंसान की पहचान करनी हो तो सूरत से नहीं चरित्र से करो, क्योंकि सोना अक्सर लोहे की तिजोरी में ही रखा जाता है। अगर अमीर बनना है तो धन से नहीं मन से अमीर बनना चाहिए, क्योंकि मंदिरों में स्वर्ण कलश भले ही लगे हों लेकिन नतमस्तक पत्थर की सीढ़ियों पर ही होना पड़ता है। नमस्कार, मैं हूं मोहित kamal shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 22 मई के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। सबसे पहले बात करेंगे आज के पंचांग की। तारीख 22 मई 2023 और दिन सोमवार का है। आज के विशेष उपाय में शेष बचे तीन ग्रहों के ऊपर हम बात करने वाले हैं पीपल वृक्ष से संबंधित उपायों की। पंचांग की बात करते हैं, संवत 2080 का ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष चल रहा है। तृतीय तिथि है रात के ग्यारह बज के बीस मिनट तक, जिसके बाद में चतुर्थी तिथि आरंभ होगी। मृगशीर्ष नक्षत्र सुबह के दस बज के सैंतीस मिनट तक है, जिसके बाद में आद्रा नक्षत्र आरंभ होगा। तो वहीं चंद्रमा आज के दिन मिथुन राशि में रहने वाले हैं। प्रातः साढ़े सात बजे से नौ बजे तक का समय यह राहुकाल का है। माना जाता है कि इस समय में कोई भी शुभ काम की शुरुआत नहीं की जा सकती, पर शुभ चौघड़िया मुहूर्त वहां पर समय आपको दो बार मिलने वाला है। ये मुहूर्त का सबसे पहले सुबह पांच बज के बावन मिनट से सात बज के बाईस मिनट तक और दूसरा मुहूर्त दो बज के बावन मिनट से पांच बज के बावन मिनट तक। पश्चिम और उत्तर दिशा में यात्राएं करना शुभ साबित होगा। तो पूर्व और आग्नेय दिशा में आज के दिन दिशाशूल दोष लग रहा है और दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए दूध पी करके फिर अपनी यात्रा आरंभ करना आपके लिए ज्यादा फलदायी, सुख पूर्वक आपका दिन व्यतीत करने वाला बन सकता है। अब बात करते हैं आज के दिन सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो आज आपको साथ मिल रहा है संख्यापाश योग का, सुनफा योग का, सम योग, उभयचर योग, पर्वत योग, शंख योग और लक्ष्मी योग का। अब बात करते हैं आज के राशिफल की बिना किसी देरी के और डायरेक्टली बात करेंगे सबसे पहले मेष राशि की। मेष राशि के लिए थर्ड हाउस में चंद्रमा स्थित है, तो वहीं जन्म तारा का सात और अष्टक वर्ग में 37 डॉट्स आज के दिन को 80% आपके लिए पॉजिटिव बना रहे हैं। जहां पर इन्वेस्टमेंट से लाभ मिलेगा, थोड़ा अगर पेशेंस रख करके नौकरी पेशा इंसान आगे बढ़े तो अपने मन मुताबिक आज के दिन को ढाल सकता है। यहां पर महिला वर्ग जो है उनके लिए भी दिन शानदार बन रहा है। घर परिवार में अप्रिसिएशन प्राप्त होगा, तो ऐसे समय में कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट करने की सोच आप में उत्पन्न होती हुई नजर आ सकती है।
स्पोर्ट्स पर्सन हो गए, यंगस्टर्स हो गए, उन सभी के लिए आज का दिन काफी ज्यादा बेहतर है, जो खास तौर पर आईटी से, कॉमर्स से या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कोर्स कर रहे हैं, सीख रहे हैं या फिर इस तरफ नौकरी कर रहे हैं, इनके लिए आज का दिन बहुत ज्यादा बेहतर रहने वाला है। ओवरऑल दिन सक्सेस का है, सेल्फ रिस्पेक्ट का है। कहीं ना कहीं आपका कॉन्फिडेंस जो है वो आज के दिन आपके काफी कामों को बड़ी आसानी से पूरा कर सकता है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए राशि भाव से सेकंड हाउस में चंद्रमा स्थित है। वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहां पर 50% सपोर्ट की बनाते हैं, जिसके कारण आज के दिन अपने लाइफ पार्टनर और कहीं ना कहीं पे संतान की बीमारी को लेकर के आप परेशान ज्यादा हो सकते हैं। खर्च भी ज्यादा करते नजर आएंगे, तो वहीं किसी भी डॉक्टर की सलाह से आज के दिन संतोष प्राप्त नहीं हो रहा, सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रहा कि डॉक्टर बड़ा ही अच्छा प्रसिद्ध है, इसके पास में जाने पर सही आपको डायग्नोसिस मिलनी चाहिए, पर वो ना होने के कारण कहीं ना कहीं डिससेटिस्फैक्शन और उदासीनता आपको ज्यादा हावी होती नजर आ सकती है। इस समय मैं ये भी कहूंगा, चाहे व्यापारी वर्ग का आदमी है या नौकरी पेशा आदमी, अपने दिन को बेहतर करने की तरफ प्रयास जरूर करेगा, पर उसके परिणाम जो है वो अच्छे नहीं प्राप्त कर पाएगा। सेटिस्फैक्शन नहीं होगा, डिप्रेशन का शिकार इस समय में हो सकते हैं। तो वहीं अपने क्लाइंट्स के साथ में किसी ना किसी बात को लेके विवाद बहुत ज्यादा बढ़ सकता है। इस समय में ब्लू कलर का इस्तेमाल कीजिएगा, तो वहीं शुभ अंक आज के दिन रहेगा आपके लिए नंबर 8। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। आपके लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स है। राशि भाव का मतलब फर्स्ट हाउस में, तो ये चीज आपको पहले क्लैरिफिकेशन देता हूं, क्योंकि लास्ट टाइम जब राशि भाव बोला था लोगों को तब कह रहे थे सर फर्स्ट हाउस में है, तो इस चीज का क्लैरिफिकेशन, जब राशि भाव होता है फर्स्ट हाउस ही कहलाता है। दूसरी तरफ जब जन्म कुंडली देखी जाती है तो ये लग्न भाव कहलाता है। अब ऐसे समय में आज का दिन आपके लिए 85% पॉजिटिव है, जिसके कारण अच्छी लग्जरीज प्राप्त करना, सम्मान प्राप्त करना, घर परिवार में अपना दबदबा ज्यादा बेहतर देखना, वह कहीं पे अच्छी कमाई के साथ में लोगों का साथ मिलना, ऐसे समय में इन्फ्लुएंशियल लोगों का साथ आपको ज्यादा मिलता नजर आएगा। कोई ऐसे इंसान का आपसे टकराना हो सकता है, ये कहूंगा टकराना मतलब दोस्ती होना या फिर जान पहचान बढ़ना जो आपके काम आए। चाहे गवर्नमेंट रिलेटेड आपका कोई काम है, सरकारी विभाग में कोई आपका काम है, तो उसको निकालने के लिए ये इंसान आपकी मदद जरूर कर सकता है। ऐसे समय में चाहे हम सुख सुविधाओं की बात कहें, यंगस्टर्स की बात कहें, बहुत ही ज्यादा बेहतर दिन अपना बिताते हुए नजर आएंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 5।
अब बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा स्थित है, अधिमित्र तारा का साथ अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स हैं, 67% आज के दिन को आपके लिए सपोर्टिव बनाते हैं। पर ऐसे समय में नींद पूरी ना होने के कारण हेडेक आज के दिन परेशान कर सकता है, चिड़चिड़ापन बहुत ज्यादा रहेगा। तो वहीं किसी से भी बात करने से आज के दिन मन कतरा रहा है, चाहे क्लाइंट है, पोटेंशियल क्लाइंट है, अपने बॉसेस हैं, सीनियर्स हैं, अपने टीम मेंबर्स हैं, उनसे कम्युनिकेशन करने में आज के दिन परेशानियां आने वाली हैं। तो यहाँ पर यंगस्टर्स जो हैं रिलेशनशिप में हैं, आज के दिन आपके ऊपर कहीं ना कहीं झूठे दोषारोपण लगाए जा सकते हैं, आपकी इमेज पर सवाल उठाया जा सकता है, आपकी जो लॉयल्टी है उस पर आज के दिन सवाल उठ सकता है। तो थोड़ा सोच समझ करके आगे बढ़ें और गुस्सा अपना काबू में रखें। यहां पर अपने परिवार की इच्छाओं को पूरा करते समय आज खर्चे बहुत ज्यादा हो सकते हैं, सोच से ज्यादा खर्चे अपने दोस्तों पर, अपने परिवार पर और कहीं ना कहीं जिनके साथ में रिलेशनशिप में है उन पर आप करके अपनी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को यहां पर दाव पर लगा सकते हैं। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए लाइट ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर 4। अब बात करते हैं सिंह राशि की। आपके लिए इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का सात, अष्टक वर्ग में 33 डॉट्स। सिचुएशन आपके लिए यहां पर 100% पॉजिटिव है। यहां पर खास तौर पे कोई भी मन की इच्छा है, मनोकामना है, उसको पूर्ण करना चाहते हैं, उसकी तरफ कोई प्रयास कर रहे हैं, तो आज उसका सही परिणाम आपको मिल सकता है। यंगस्टर्स जो विवाह के योग्य हैं और सही रिश्ते की तलाश में है, आज के दिन सही फोन कॉल से आपकी कोई दुविधा जो है, आपकी जो परेशानी है, इसका भी हल मिल सकता है। ऐसे समय में शानदार कमाई के साथ में लोगों पर कंट्रोल और अपना दबदबा आप बनाते हुए नजर आएंगे। सही मायनों में जो जंगल का राजा कहलाने वाला आपका नाम है, ये आज के दिन एक्शन में आपको देखने में नजर आएगा। स्वास्थ्य में हर चीज बेहतर बनी रहेगी, तो वहीं यात्राओं में आज के दिन जरूरत से ज्यादा सुविधाओं की मांग आप करते नजर आएंगे, जो आपकी पूरी भी होंगी। यहां पर शुभ रंग आपके लिए रहेगा पीच कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। अब बात करते हैं कन्या राशि की। आपके लिए टेंथ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं। सिचुएशन 67% आपके लिए पॉजिटिव है। यहां पर खास तौर पे पॉलिटिकल कैरियर में जो भी एडवांसमेंट चाहते हैं, जो नौकरी में प्रमोशन चाहते हैं, जो व्यापार में वृद्धि चाहते हैं, उन लोगों के प्रयास इस समय में बहुत ही ज्यादा सफल होते हुए नजर आएंगे। यहां पर नेम और फेम प्राप्त करने की कोशिशें आपकी रंग लाएंगी। ऐसे समय में अपने काम को नई ऊंचाइयों पे पहुंचाने की आपके जो भी प्रयास हैं वो इस समय में आपको सफलता जरूर प्रदान करेंगे। ओवरऑल दिन बहुत पॉजिटिव है। ऐसे समय में खास तौर पर सरकारी नौकरी जो भी इंसान करता है, यहां पर ट्रांसफर करवाना चाहता है, तो इसकी अर्जी आज के दिन अगर आप लगाते हैं तो काफी हद तक आपको वापस पॉजिटिव रिवर्ट जरूर मिलने वाला है। ऐसे समय में कोशिश कीजिएगा ऑफ वाइट कलर का इस्तेमाल करें तो आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर है। शुभ अंक आपके लिए रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहां पर 33% सपोर्ट की है। और ऐसे में वध तारा का साथ होना ये नेगेटिविटी ज्यादा फैलाने का काम करेगा, जिसके कारण बेकार के काम, बेकार के लोग ये आपके ज्यादा दिन में समय व्यस्त आपको करेंगे। ऐसे समय में यह भी कहा जाएगा कि गलत लोगों का साथ आपकी इमेज को खराब कर सकता है, आपके परिवार के अंदर ही लोग आप पर उंगली उठाते हुए नजर आएंगे। जरूरत से ज्यादा खर्चे और कहीं ना कहीं पे लिविंग स्टैंडर्ड में शो ऑफ करने की जो आदत है, या फिर ये कहूं ये जो मानसिकता अभी अभी आप में उत्पन्न हुई है, क्योंकि तुला राशि शो ऑफ में बिलीव नहीं करते, पर दूसरों के सिखाए हुए में रास्ते में आप चलने से स्वयं के लिए परेशानियां खड़ी कर सकते हैं। ऐसे समय में घर परिवार में भी विवाद छिड़ सकता है, तो आपकी पोटेंशियल पे, आपकी कैपेबिलिटी पे उंगली उठ सकती है। कोशिश कीजिएगा कि चीजों को सही तरीके से, जो आप बैलेंस तरीके से चलते हैं उस बैलेंस्ड तरीके से आगे बढ़ाएं। जो आपकी बेसिक कैरेक्टरिस्टिक है उसको मत भूलिए, ताकि अपने दिन को आप बेहतर बना सकते हैं। कोशिश कमाई की होनी चाहिए है, खर्चे अपने आप पीछे फॉलो करते हैं। बात यही है कि खर्चों पर नियंत्रण रखना पड़ता है और कमाई पर नियंत्रण नहीं। शुभ रंग रहेगा आज आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। आपके लिए एट्थ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 31 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहां पर बन रही है only and only 30% support की, जिसके कारण सबसे पहले स्टैंड अप कॉमेडियंस हो गए, आर्टिस्ट हो गए, आज ऑडिशन देने आप कहीं पर जा रहे हैं, जो फैंसी आइटम्स का काम करते हैं, मेकअप का काम करते हैं, मेकअप आर्टिस्ट हैं, इन लोगों के लिए आज का दिन कहीं ना कहीं पे अच्छा नहीं बीतने वाला। कहीं ना कहीं पे दूसरों की साजिशों में अटकना, दूसरों के षड्यंत्रों में भाग ले लेना, ये आपके लिए परेशानी खड़ी कर सकता है। प्रॉब्लम कोई और क्रिएट करेगा, चेहरा आपका सामने आएगा, इससे आपको बच करके रहना है। ऐसे समय में हेल्थ को लेकर के थोड़ा ज्यादा सावधान रहें। दाम्पत्य जीवन में अगर किसी बात को लेके परेशानी है तो ठहराव जरूरी है इस समय में। अगर ठहराव नहीं रखते हैं, बहुत ही ज्यादा गुस्सा दिखाते हैं, तो ससुराल पक्ष से भी आज के दिन इंटरफेरेंस देखने को मिल सकता है, जो कि आपकी इमेज के लिए, आपके घर परिवार की इमेज के लिए अच्छा नहीं साबित होगा। ऐसे समय में ब्लू कलर का इस्तेमाल कीजिएगा, आपके लिए काफी ज्यादा शुभ साबित होगा। तो वहीं शुभ अंक आपके लिए रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के लिए राशि भाव से सेवेंथ हाउस में चंद्रमा स्थित है। संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन 100% पॉजिटिव बनाता है। मैरिड लाइफ में सेटिस्फैक्शन आज के दिन आपको मिलेगा। यंगस्टर्स जो है रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं पे अपनी रिश्ते में गहराइयां ढूंढ रहे हैं, उन लोगों को आज के दिन गहराइयां प्राप्त जरूर होंगी। तो यहां पर जीवन स्तर पे भी आपको ओवरऑल सुधार देखने को मिलेगा। लिविंग स्टैंडर्ड में अपने बेहतर चीजों को आप आज के दिन सम्मिलित करते हुए नजर आएंगे। यहां पर जो भी सरकारी नौकरी करते हैं उन लोगों के लिए काफी ज्यादा बेहतर दिन कहूंगा, बेटर अपॉर्चुनिटीज का दिन कहूंगा, बेटर एक्सपोजर का दिन कहूंगा। यहां पर न्यूज़पेपर में आपका नाम आ जाना किसी अच्छी चीज के लिए तो कोई बड़ी चीज नहीं होने वाली, ये आप डिजर्व करते हैं, वो आज के दिन आपको प्राप्त जरूर होगा। ऐसे समय में इन्वेस्टमेंट्स खास तौर पे कमर्शियल प्रॉपर्टी को, लैंड को लेके, गोल्ड को लेके आपके लिए बहुत ही ज्यादा सुखद साबित होने वाले हैं। ओवरऑल दिन बहुत पॉजिटिव है और इस पॉजिटिविटी को बनाए रखने के लिए हर इंसान जो प्रयास करे उसमें सफलता जरूर मिल सकती है। आलस को आज के दिन आपको छोड़ना है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ऑफ वाइट कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं मकर राशि की। आपके लिए सिक्स्थ हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए 100% पॉजिटिव बन रही है। यहां पर यंगस्टर्स जो है इंटर्नशिप के लिए आगे बढ़ना चाहते हैं, कहीं ना कहीं कैंपस प्लेसमेंट के लिए आगे बढ़ रहे हैं, नई जॉब में जाना चाहते हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत ज्यादा सक्सेस भरा रहने वाला है। यहां पर व्यापारी वर्ग का आदमी अपनी सोच से ज्यादा बेहतर कमाई भी करेगा तो उस कमाई का आज के दिन लुत्फ उठाता हुआ भी नजर आएगा, यानी कि आनंद उठाएगा। यहां पर भाग्यवशात काम होते हुए जो लोग सट्टा खेलते हैं, भारत के बाहर कसिनोज में जाते हैं, तो उन लोगों के लिए भी बहुत ज्यादा बेहतर सिद्ध होने वाला है। इस समय में खास तौर पे ये कहूंगा, रिकवरी का चंद्रमा जो है कहीं ना कहीं घर परिवार के अंदर किसी बात को लेकर के कलेश उत्पन्न था, किसी बात को लेकर के बहुत ज्यादा गर्मा गर्मी हो गई थी, तो अब वो समय आ गया है जब उन बातों को आप सुलझा सकते हैं। उन बातों पर फिर से अटैक नहीं करना है, बल्कि उन चीजों को लेकर के अब सॉल्यूशन ढूंढने की बारी है और सॉल्यूशन को ढूंढने के लिए पहला कदम आप बढ़ाएं तो बहुत ज्यादा बेहतर रहेगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 34 डॉट्स। ओवरऑल सिचुएशन को आपके लिए बनाते हैं 75% सपोर्ट का। यहां पर सिर्फ और सिर्फ तीन चीजों से आपको सावधान रहना है। एक, आसपास में गलत होती हुई चीजों को देखते हैं तो रोकना जरूरी है। दूसरा, क्रोध पर आज के दिन नियंत्रण होना जरूरी है। और तीसरा, बहुत ही ज्यादा ईर्ष्या, कहीं ना कहीं पे लालच प्रवृत्ति, ये आज के दिन अगर आप में उत्पन्न होती है तो इसे त्यागना जरूरी है।
अगर इतनी सी तीन चीजों का अगर आप ध्यान रख लेते हैं तो अपने आप आप देखेंगे, चाहे व्यापार में है सफलता जरूर प्राप्त होगी, घर परिवार के अंदर किसी बात को लेकर के परेशानी है तो उसमें भी आपका सुझाव आज के दिन बहुत ही ज्यादा काम करेगा। यहाँ पे मन शांत रहेगा तो वहीं यात्राओं से भी आपको अच्छी कमाई करने का मौका जरूर मिलेगा। इसका इस्तेमाल ज्यादा है और इसका इस्तेमाल आज के दिन कम है। ध्यान रख करके आगे बढ़ें, थोड़ा अपने आप को समझा करके आगे बढ़ें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि के लिए फोर्थ हाउस का चंद्रमा है, विपत्तारा का सात, अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट्स हैं। सिचुएशन आपके लिए यहां पर only and only thirty percent support की है, जिसके कारण आज के दिन फाइनेंशियल लॉसेज हो सकते हैं, मशीनरी खराब हो सकती है, कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी हाथ में आई हुई थी तो वो अपॉर्चुनिटी हाथ से फिसल सकती है, जिसके कारण सिर्फ और सिर्फ दुख उठाना पड़ेगा, कहीं ना कहीं मायूस हो जाएंगे। और यही सिचुएशन आज के दिन देखने को मिलने वाली है, जिसके कारण चाहे टीम मेंबर्स हैं, सीनियर्स हैं, आपके ऊपर उंगली उठाते हुए नजर आएंगे। यहां पर कोशिश ये करनी है अपने आप को काम रखें और चीजों को सही तरीके से हैंडल करने की कोशिश करें। यहां पर बहुत ही ज्यादा ओवर एक्साइटमेंट में आकर के ओवर कमिट कर देना किसी काम में, ये आपके लिए परेशानी क्रिएट कर सकता है। तो वहीं पे फैमिली बिजनेस में है या व्यापारी है, बिजनेसमैन है, तो इस समय में कोशिश ये करनी है कि चीजों को साथ लेकर के संभाल करके आगे बढ़ें। सिर्फ और सिर्फ स्वयं के बारे में सोचेंगे तो आज के दिन हानि उठानी पड़ सकती है। दूसरों पर गुस्सा करेंगे, अपने स्वयं की टीम पर गुस्सा करेंगे तो आपको परेशानी देखने को मिल सकती है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। शेष बचे जो तीन ग्रह हैं, शनि, राहु और केतु, उनके लिए पीपल वृक्ष पर, पीपल वृक्ष के साथ आप क्या उपाय कर सकते हैं, जन्म नक्षत्र के अनुसार आप क्या उपाय कर सकते हैं। सबसे पहले बात शुरू होगी शनि ग्रह से। शनि ग्रह किन नक्षत्रों के स्वामी हैं? सबसे पहले पुष्य नक्षत्र, अनुराधा नक्षत्र और उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र। इन नक्षत्रों से संबंधित इंसान को पीपल के क्या प्रयोग करने चाहिए, यह आज के दिन आपको बता रहा हूं। सबसे पहला उपाय, शनिवार के दिन पीपल पर थोड़ा सा सरसों का तेल आपको चढ़ाना चाहिए। दूसरा उपाय, शनिवार के दिन पीपल के नीचे तिल के तेल का आपको दीपक प्रज्वलित करना चाहिए। तीसरा उपाय, शनिवार के दिन और जन्म नक्षत्र के दिन पीपल को स्पर्श करते हुए उसकी एक ही आपको परिक्रमा करनी चाहिए। चौथा उपाय, जन्म नक्षत्र के दिन स्नान के पानी में पीपल की एक कोपल डाल करके स्नान करनी चाहिए। पांचवा उपाय, पीपल वृक्ष के नीचे कोई भी पुष्प, यहां पर कोई भी पुष्प कहा जा रहा है, इस बात का ध्यान रखें, आपको अर्पित करना चाहिए। तो वहीं पे छठा उपाय, पीपल के वृक्ष पर मिश्री आपको चढ़ानी चाहिए।
अब बात आती है राहु की। इसे छाया ग्रह कहा जाता है। तो राहु आद्रा, स्वाति एवं शतभिषा नक्षत्र के स्वामी है। अब यहां पर आप क्या उपाय करेंगे वो आपको बताने जा रहा हूं। सबसे पहले जन्म नक्षत्र वाले दिन पीपल वृक्ष की 21 परिक्रमाएं आपको करनी चाहिए। दूसरा, शनिवार वाले दिन पीपल पर शहद चढ़ाना चाहिए। तीसरा उपाय, पीपल पर लाल पुष्प जन्म नक्षत्र वाले दिन आपको चढ़ाने हैं। इस बात का ध्यान रखें, जन्म नक्षत्र वाले दिन कह रहा हूं, शनिवार नहीं। चौथा उपाय, जन्म नक्षत्र वाले दिन ही आपको पीपल के नीचे जल से स्नान करनी चाहिए। पांचवा उपाय, पीपल के नीचे किसी गरीब को मिठाई प्रदान कीजिए या फिर हो सके तो उन्हें भोजन करवा सकते हैं। अब बात आती है केतु ग्रह की। तो केतु अश्विनी, मघा और मूला नक्षत्र के स्वामी हैं। इन नक्षत्रों से संबंधित व्यक्तियों को पीपल के जो उपाय बता रहा हूं वो करने चाहिए अगर सुखमय जीवन व्यतीत करना है तो। सबसे पहला उपाय, पीपल वृक्ष पर प्रत्येक शनिवार को एक लड्डू या फिर इमरती आपको चढ़ानी चाहिए। दूसरा, पीपल पर हर शनिवार को गंगा जल मिश्रित जल अर्पित करना चाहिए। तीसरा उपाय, पीपल पर तिल मिश्रित जल जन्म नक्षत्र वाले दिन अर्पित करना चाहिए। चौथा उपाय, पीपल पर हर शनिवार को सरसों का तेल चढ़ाना चाहिए। वहीं पांचवा उपाय, जन्म नक्षत्र वाले दिन पीपल की एक परिक्रमा आपको अवश्य करनी चाहिए। और अंतिम उपाय, जन्म नक्षत्र वाले दिन पीपल की थोड़ी सी जटा घर पर आपको लेकर के आनी है, उसके साथ कपूर मिला करके आपको धूप बनाना है और धूप प्रज्वलित करनी है। ग्रह से संबंधित नक्षत्र और उनके उपाय पीपल वृक्ष से संबंधित, इस पर आपको पूरी जानकारी दिया हूं। आशा करता हूं आपको ये पसंद आई होगी और ऐसे ही आगे आने वाले दिनों में मैं कुछ योगों के बारे में आपको बताने जा रहा हूं। आप सभी का प्रेम और सपोर्ट देख करके बहुत खुशी हुई। शनि जयंती के उपलक्ष्य में जो मैंने आप सभी के लिए रील्स बनाई थी, एपिसोड्स बनाए थे, वो देख करके कोशिश ये थी कि आपके जिंदगी में सकारात्मक बदलाव लेकर के आ सकूं। जो भी शनि की साढ़े सात या ढैया से ग्रसित थे उनकी जिंदगी में राहत लाने की तरफ ये मेरी एक कोशिश थी और ये कोशिश सफल है या नहीं ये आप स्वयं मुझे बता सकते हैं। हमेशा की तरह प्रार्थना तो यही रहेगी कि आपका और मेरा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।